नमस्कार, आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। एक और बड़ी कार्रवाई, ED का नया शिकंजा समाजवादी पार्टी के सांसद के ऊपर। जौनपुर से Babu Singh Kushwaha इस बार जीत कर आए थे 24 में, और देखिए इनके ऊपर घोटाले के आरोप हैं, इनके ऊपर बड़े बड़े आरोप हैं। ED ने इनके करोड़ों की संपत्ति लखनऊ में जब्त कर ली है। लखनऊ में कानपुर रोड स्थित इनके जमीन घोटाले में ED ने इनकी संपत्ति कुर्क कर ली है। करीब 250 करोड़ का मामला है और करोड़ों की संपत्ति आज ED ने जब्त की है। बता दें आपको बड़ी खबर, अखिलेश यादव की टेंशन बढ़ी, मिर्ची जरूर लगी होगी, टेंशन हुई होगी। एक बार फिर से ये तमाम नारे सामने आएंगे कि अब देखिए जब जब Modi डरता है ED को आगे करता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आपने जमीन घोटाला किया है। बसपा सरकार में तत्कालीन एनएचआरएम यानी कि राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन घोटाले के मुख्य आरोपियों में से ये एक हैं Babu Singh Kushwaha जी। और बता दें आपको ED ने इनके ऊपर और रडार लगाए हुए हैं, ये जेल में भी रह चुके हैं इस घोटाले के कारण। Babu Singh Kushwaha की बेशकीमती जमीन ED ने जब्त कर ली है। संबंधित भूमि पर Babu Singh Kushwaha द्वारा संचालित हिंदी अखबार की प्रिंटिंग मशीन लगी हुई थी, साथ ही कृषि योग्य भूमि भी है। ED को Babu Singh Kushwaha की संपत्तियों की जांच में इस जमीन की जानकारी मिली थी, जिसके बाद भ्रष्टाचार से अर्जित इस भूमि को जब्त किया गया है। तो आप देखिए, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे किस तरीके से यहाँ पर ED ने इनकी संपत्ति को कुर्क कर लिया है। समाजवादी पार्टी के दिग्गज नेता हैं ये, अखिलेश यादव के करीबी बताए जाते हैं और इनकी जो जमीन है वो कानपुर रोड स्थित स्कूटर India के सामने स्थित थी, जहां ED की बड़ी कार्रवाई अवैध निर्माण को ध्वस्त करने के लिए हुआ है। और बता दें आपको इस चक्कर में यहां पर इनके ऊपर, इनके पीछे कई ऐसे सांसद और भी हैं समाजवादी पार्टी के जो जरूर निखर कर आएंगे और घोटाले में साथ देते इनका नजर आएंगे। 10 वर्षों से ED इनके पीछे लगी हुई है, 10 सालों से इनके ऊपर गहन जांच की टीम बैठाई गई है। और बाद में देखिए अंत भला तो सब भला, करोड़ों की संपत्ति कुर्क, 250 करोड़ का और मामला है। कहा जा रहा है ED के द्वारा कि अभी और इनके मामले बचे हुए हैं, अभी और संपत्तियों को कुर्क करना बचा हुआ है, जहां पर मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत ये बड़ी जांच हो रही है। इसके अलावा आय से ज्यादा संपत्ति का मामला भी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने दर्ज किया। आपने देखा होगा प्रधानमंत्री ने भी जब उनसे पूछा गया कि आपके बारे में आरोप लगते हैं कि ED की कार्रवाई बहुत होती है, सीबीआई की जांच बहुत होती है, उन्होंने कहा जांच नहीं होती है, Congress सरकार में होती ही नहीं थी और अब हो रही है जांच तो संख्या बढ़ रही है। ऐसा कुछ नहीं है, मैंने किसी को पीछे नहीं लगाया है, जहां जहां घोटाले उन्हें मैं छोड़ूंगा नहीं, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा का नारा देने वाले प्रधानमंत्री Narendra Modi के ऊपर लगातार विपक्षी पार्टियां निशाने साध रही हैं। जैसे आज आपने देखा Rahul Gandhi ने एक भ्रम फैलाया, झूठ फैलाया, ED मुझे रेड करेगी और विदेशों में साजिश चल रही है, संजय राउत का बयान सामने आया था। लेकिन देखिए, यहाँ लखनऊ में साजिश तो नहीं हो रही है, हजारों करोड़ों की संपत्तियां कुर्क इसलिए हो रही है, आपके पास आय से ज्यादा संपत्ति मापी गई है, प्राप्त की गई है। और यही वजह है कि यहां पर कहा जा रहा है कि जांच में ED को पता चला था कि कुशवाहा ने घोटालों की रकम से कई बेनामी संपत्ति बनाई है। ऐसे में उन संपत्तियों का पता लगाया गया था जिनका बेनामीदार कोई और था। इसी में से एक कानपुर रोड स्थित जमीन की थी। इसमें कुशवाहा ने विंध्य शक्ति सीमेंट कंपनी के नाम से खरीदा था। तो कुशवाहा जी ने कई ऐसे घोटाले किए हैं। उन्होंने सोचा धूल झोंक दूं आंखों में और नाम बदल दूं मालिक के नाम को। इसके साथ ही बेनामीदार कोई और इनका था और कानपुर रोड स्थित जो संपत्तियां कुर्की गई है दर्शकों, यहाँ पर स्कूटर India के सामने की जमीन जब्त की गई है। उसमें कहा जा रहा है कुशवाहा ने विंध्य शक्ति सीमेंट के नाम से इस कंपनी को खरीदा था। तो देखिए, धीरे धीरे करके सबसे ज्यादा ED की रेड यहां पर बातचीत की जाए तो समाजवादी पार्टी के नेताओं पर अब ये रडार गिरी है। पहले तो Congress पार्टी के ऊपर ज्यादा थी और Congress पार्टी के बड़े नेता घोटालों में माहिर हैं, समाजवादी पार्टी के भी पीछे नहीं है। इस बार इन्होंने BJP के नेता को हराया था। जौनपुर से सांसद हैं, पहले जेल में रह चुके हैं। एक बड़ा नाम है Babu Singh Kushwaha, समाजवादी पार्टी के दिग्गज सांसदों में से एक हैं। ED ने सांसद की यहां पर जमीन जो जब्त की है उससे ED और सुराग निकाल रही है। ED ने साफ कह दिया है कि जांच से पता चला है कि आज का यह मामला नहीं है, सालों साल पहले से कुशवाहा जी घोटाले में संलग्न थे। बांदा जिले के रहने वाले हैं Babu Singh Kushwaha और समाजवादी पार्टी के कई नेता यहां देखा जाता है कि इनके पैरों में गिरते हैं। तो समझ जाइए कि घोटाले के मास्टरमाइंड के पीछे जो पैरों में गिर रहे हैं, हालांकि उनका भी नाम जल्द सामने आने वाला है, खुलने वाला है, क्योंकि तार जुड़े हुए हैं। और यहाँ एनआरएचएम घोटाले के आरोपी भी रहे हैं। इसके साथ यहाँ पर पीएमएलए केस के तहत भी इनकी जांच चल रही है। शिकंजा और बढ़ेगा। कहा जा रहा है कि ED ने जमीन पर हुए सभी निर्माणों को ध्वस्त कर दिया है। बुलडोजर के द्वारा ED की सबसे तगड़ी कार्रवाई आज लखनऊ में देखने को मिली है, जहां कानपुर रोड स्थित उनकी हजारों करोड़ों की संपत्तियों को यहां पर जब्त किया गया है। इसके साथ मैं आपको बता दूं, यहां पर बातचीत की जाए तो इन जमीनों की जो कीमत है वो करोड़ों की बताई जा रही है। तो Babu Singh Kushwaha को बताना पड़ेगा। लोकसभा चुनाव में जीत दर्ज करने से कुछ नहीं होता है। आपने लोकसभा चुनाव में जीत तो दर्ज कर लिया, लेकिन जीत किस कारण से दर्ज किया है ये तो जनता के सामने, आंखों के सामने दिखाई दे रहा है, आपने घोटाले करने के लिए। और देखिए, यहां से भाजपा की कृपा शंकर सिंह को इन्होंने मात दी थी। जौनपुर से पूर्व सांसद धनंजय सिंह के भाजपा को समर्थन दिए जाने के बाद भी समाजवादी पार्टी ने अपनी जीत का परचम इसमें लहराया। हालांकि उनके खिलाफ लंबे समय से आय से अधिक संपत्ति की जांच चल रही है। इस केस पर ED का और तगड़ा एक्शन देखने को मिल सकता है। और चुनावी मैदान में सपा के टिकट से ये इस बार उतरे थे, जीत दर्ज की है। कहा जा रहा है कि भूमि अधिग्रहण मामले में यहां केवल कानपुर रोड स्थित ही नहीं, समाजवादी पार्टी के कई ऐसे सांसद हैं जो इनसे मिले हुए थे और इसी तरीके से कई ऐसे अवैध निर्माणों के कर्ता धर्ता हैं, उन कर्ता धर्ता को भी दबोचा जाएगा। ED ने एक लिस्ट लंबी फहरिस्त तैयार की है और अब पक्का यहाँ पर अखिलेश यादव की चुप्पी कुछ और बता रही है। अखिलेश यादव की चुप्पी यहाँ लोगों को रास नहीं आई। अखिलेश यादव ने लगातार ED पर हमले बोले, सरकारी एजेंसियों को गाली गलौज की, लगातार एजेंसियों को अपने रडार पर लिया और यहाँ पर मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत इनके ऊपर कार्रवाई चल रही है। तो एक शब्द अखिलेश यादव के मुंह से नहीं निकलेगा। अब बता दें आपको, एनएचआरएम मामले में ही ये जेल में रहकर आए हैं। कुशवाहा जी जो इनके दिग्गज नेता हैं, एनएचआरएम के मामले में ही जेल में रहकर आए हैं और यूपी में इससे राजनीति में तेज हलचल हो गई है। उत्तर प्रदेश की राजनीति इसमें गर्मा गई है। कल अखिलेश यादव के ऊपर भी CM yogi का तंज था। विधानसभा सत्र में आपने देखा कि कैसे यहां पर यूपी के CM ने अखिलेश यादव को कहीं ना कहीं कड़ी चेतावनी एक बार देने की कोशिश की। yogi आदित्यनाथ की मैं बात कर रही हूँ, yogi आदित्यनाथ वापस से अपने उसी तेवर तलखियों में लौटे हुए हैं और कल उन्होंने साफ कह दिया था कि हम अपराधियों पर बुलेट ट्रेन चलाएंगे, यानी कि उनकी कार्रवाई नहीं रुकने वाली है। और यहां पर yogi आदित्यनाथ का शिकंजा कसता और जाएगा। अब देखने वाली बात होगी कि तमाम बातों के बीच में, ED की बड़ी कार्रवाई के बीच में इस तरीके से समाजवादी पार्टी के सांसद अपने बचाव में क्या करते हैं। हालांकि
एक उस वाली चाबी किसके पास है? ये सब उसी में चाबी है सर। तो मेरे को दो ना वो वाली। ये सर इसकी
इसकी तो अभी लगेगा तब मिलेगा ना।
ये किसको लगाना है?
ये वाला।
वो तो लगा दिया। अच्छा
ये रहने दो।
सर, जो बोर्ड लग रहा है भारत सरकार की तरफ से, जो बोर्ड लग रहा है ED की तरफ से, क्या कुछ मामला है?
हम्म। नहीं नहीं नहीं, ताला लो।
सर, क्या कुछ मामला है सर, बोर्ड लगाया जा रहा है?
अरे नहीं, मैं, मैं नहीं, ये।
भाई एक हाँ हाँ,
भैया, यहाँ पे बोर्ड जो लगा रहा है, नोटिस का बोर्ड जो लग रहा है, क्या कुछ मामला है?
सर बता रहे हैं।
थोड़ा सा बता दीजिए। ताला लिए हैं आप, ताला लिए
तो ताला ले लिए, कौन सा अपराध कर दिए भाई साहब?
कहाँ लगाना है ताला?
गेट में लगा हुआ है भाई, भाई गेटे में लगाना है और कहाँ लगाना है?
ये किसकी जमीन है, क्या कुछ?
अच्छा ठीक।
जब से बुलडोजर एक्शन का नाम सामने आया है, समाजवादी पार्टी के नेताओं में हड़कंप मचा हुआ है। आपकी क्या राय है, आप जरूर कमेंट के जरिए हमें बताइएगा। शुक्रिया।